नमस्कार किसान भाइयों, आज के इस वीडियो के अंदर स्वागत है। आज के इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे कि कैसे आप करोड़ रुपए कमा सकते हो, वो भी खेती से। मैं साइलेंट हो जाता हूँ क्योंकि इस तरीके के वीडियो आपने बहुत ज्यादा देखे होंगे। थोड़ी उछल उछल कर बातें की तो आपको लगेगा कि हाँ भाई सचमुच कुछ फ्रेश वाला वीडियो होगा जिसके सहारे हम भी करोड़पति बन सकते हैं। अगर करोड़पति बनने के, खेती के सहारे करोड़पति बनने के जो भी वीडियोस है, आप एक सर्च मारोगे हजारों वीडियो मिल जाएंगे। लेकिन प्रैक्टिकली अगर आप करोड़पति बनने के तरीके जो कि आपके खेत में लागू करके आप बन सकते हो, वो वाले वीडियो आपको एक भी नहीं मिलेगा, शायद हमारे चैनल पे भी नहीं मिलेगा, क्योंकि ये हमारा पहला प्रयास है। अगर आपका रिस्पॉन्स अच्छा रहा, सब्सक्राइब, शेयर और लाइक के लिए, तो हम इसको आगे भी बढ़ाएंगे, ठीक है, आपके लिए। तो प्रैक्टिकली चीजें करके आप सचमुच खेती से करोड़ कमा सकते हो या फिर नहीं, इसके बारे में हमारा मेन प्रमुख विषय होने वाला है। तो सबसे पहली वाली बात आपको ये समझनी है कि इन सभी चीज़ों को पॉसिबल करने के लिए सिंपल वाली चीज़ें आपको पांच नियम में बताने वाला हूँ। उन पांच नियमों से एक नियम भी अगर आपके अंदर लागू नहीं होता है तो आप वो आपके लिए वो चीज़ इम्पॉसिबल है, ठीक है। तो वो इम्पॉसिबल को पॉसिबल कैसे करना है ये तो हम खास बात में भी जानने वाले हैं, लेकिन सचमुच प्रैक्टिकली आप ये कर सकते हो, आपके अंदर वो क्षमता है या फिर नहीं है, इसके बारे में जानकारी आपको सौ टका मिलने वाली। अगर नहीं मिलते भाई अनसब्सक्राइब कर देना, कोई टेंशन वाली बात नहीं, ठीक है। तो जेन्युइनली एक जानकारी देने की कोशिश कर रहा हूँ, तो भाई रिस्पॉन्स तो चाहिए चाहिए। तो चले बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। तो किसान भाइयों, सबसे पहला नियम आपको प्रैक्टिकली समझना है, वो है आपका कैपेसिटी। आपके खेती के अंदर वो कैपेसिटी है जो आपको करोड़ रुपए कमा के दे सकती है, सबसे पहला वाला पॉइंट। फिर हम फसल का कैपेसिटी देखेंगे। दोनों कैपेसिटी समझने के लिए आपको एक छोटा सा उदाहरण देता हूँ जो कि प्रैक्टिकल है। सबसे पहली वाली बात, जब आप दसवीं कक्षा में, बारहवीं कक्षा में अध्ययन कर रहे थे, एक टारगेट बना होगा आपका कि मेरे को पैंतीस टका भी मिल गया तो मैं पास आउट हो जाऊंगा, इतना भी मेरे लिए बहुत है। और किसी के लिए यही मार्क्स अस्सी फीसदी भी हो सकते हैं, ठीक है ना। आप अध्ययन अपने टारगेट के लिए करते हो, पैंतीस फीसदी के लिए या फिर अस्सी फीसदी के लिए, लेकिन एक्चुअल में जब रिजल्ट आता है तब आपके हाथ में क्या आता है, उससे कम आता है। ये भी बात आपको यहाँ पे समझनी है। दूसरी वाली बात, अगर आप कोई बड़ी चीज का आ, सपना देखते हो तो आपके हाथ में क्या आता है, छोटी चीज आती है। तो फिर भी आपको जो चीज चाहिए उससे ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, अगला वाला टारगेट रखना पड़ेगा। जैसे कि उदाहरण के लिए आप अल्टो का सपना देखेंगे, मारुति अल्टो का सपना देखोगे तो आपको मोटरसाइकिल ही मिलने वाले, तो आपको बड़ी वाली कार फॉर्च्यूनर हो गई, ब्रीजा हो गई, ऐसी कार का सपना देखोगे तब जाके आपके हाथ में अल्टो आने वाली। तो ये उदाहरण है। और उसी तरीके से एक और उदाहरण दे रहा हूं मैं कि जैसे अल्टो का स्पीड जो मैक्स टू मैक्स कितना होता है, सौ के ऊपर वो अच्छे से आ, मतलब अच्छे से पहुंचने के लिए उसको बहुत ज्यादा ताकत लगानी पड़ती है। लेकिन यही ताकत ब्रीजा ले लो या फिर फॉर्च्यूनर ले लो, सौ का स्पीड उसके लिए खेल है भाई, गलती से टच हो गया फिर भी वो सौ तक पहुंच जाता है। यही वाली चीज, यही वाला प्रैक्टिकल आप अपने खेत के अंदर देख सकते हो। आपके गांव में आप अगर नजर दौड़ाओगे तो आप देखना आपका खेत पाँच छः एकड़ का होगा, सात एकड़ का होगा, तो आपके लिए ये करोड़ रुपए कमाना बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा। लेकिन वही उसी गांव में अगर कोई पचास सौ एकड़ वाला किसान होगा तो उसके लिए एक करोड़ एकदम खेल लगेगी, बिल्कुल फॉर्च्यूनर की तरह। मैं आपको बड़े बड़े नाम करके गुमराह नहीं करूंगा, आपको प्रैक्टिकली इन चीज़ों के साथ रिलेशन कैसे बनाना है, जब रिलेट कर पाओगे तब आप उस टारगेट तक पहुंच पाओगे। सबसे पहले तो आपको ये सब बातें कैपेसिटी के अनुसार समझना है और मैंने आपको आपकी कैपेसिटी बता दी है। अभी आपका खेत पाँच सात एकड़ का होगा तो आपकी कैपेसिटी करोड़ रुपए कमाने के लिए बहुत कम है। ये पहला वाला पॉइंट आप ध्यान में रखिएगा। इसका मतलब आप कमा नहीं सकते ऐसा नहीं है। खास बात के अंदर हम आपको वो वाली जानकारी देने वाले कि अगर आप पहले क्राइटेरिया में नहीं बैठ रहे हो तो आपको क्या करना है, ठीक है। तो बड़ी आसानी से चीजें कमाई जा सकती है। किसके लिए? जिसके पास एरिया बहुत ज्यादा है, एरिया जमीन ज्यादा है, उसके पास बहुत ज्यादा कैपेसिटी है ये टारगेट हासिल करने के लिए, और जिसके पास खेत बहुत कम है उसके लिए बहुत मुश्किल है। तो इसीलिए मोटिवेट होना है तो भाई छोटे किसानों ने अगर वो चीज हासिल की है तो उसने क्या-क्या मेहनत की है, उसने क्या-क्या पापड़ बेले, उसकी तरफ आपका ध्यान होना चाहिए, ना कि इसने 200 एकड़ में कमाया, 500 एकड़ में ये राजा महाराजा, ये पॉलिटिशियन है, इसने खजूर लगाया, उसने ये किया, ये चीज नहीं करना है। एक्चुअल में प्रैक्टिकल चीजों की तरफ ही आपका ध्यान होना चाहिए, ठीक है। कैपेसिटी वाला चीज अगर आपको समझ आ गया होगा तो आपका कैपेसिटी नंबर वन, आपका खुद का कैपेसिटी comment बॉक्स में डाले कितना एकड़ का खेत है, ठीक है। दूसरा वाला कैपेसिटी मैं आपको बता देता हूँ, तो आपकी जमीन की भी कैपेसिटी होती है प्रोडक्शन देने की। अगर भाई देखो आपकी जमीन हल्की है, रेतीली है, उसमें भाई क्वालिटी बहुत अच्छी से हो जाती है, लेकिन वहां पे वेट नहीं मिलता, तो उसका भी वेट का कैपेसिटी आ गया। हल्के वाले किसानों के लिए ये टारगेट और भी दूर हो गया, मतलब पहले ही सात एकड़ खेत है उदाहरण के लिए, और सात एकड़ में भी रेतीली जमीन हो गई तो मतलब और दूर चले गए आप उस टारगेट से, ठीक है। और उसी जगह पे किसी का सात एकड़ का खेत है और भारी वाली जमीन है, दस दस चालीस चालीस फीट तक मिट्टी ही मिट्टी है, भाई सोना ही सोना है समझ लो, उसके लिए टारगेट नजदीक आता आ जाता है। जैसे कि उदाहरण के लिए वही सात एकड़ उसके लिए दस बारह एकड़ का काम भी कर देता है, क्योंकि आप भी जानते हो कि भाई जहाँ पे मिट्टी की गहराई ज्यादा होती है उन वाली जमीनों के अंदर वजन बहुत शानदार मिलता है, और Agriculture के अंदर असल मुनाफा कमाना है तो भाई वजन तो होना ही चाहिए। तो ये प्रैक्टिकल वाली चीज आप समझ लीजिएगा। तो आप भी comment में दो तीन चीजें कर सकते हो। पहला पॉइंट डाल देना कैपेसिटी, आपका खेत कितने एकड़ का है, और साथ ही साथ आपको ये भी लिखना है उसके साथ कि भाई आपकी मिट्टी की गहराई कितनी है, एक फीट, दो फीट, तीन फीट, चार फीट, या फिर रेतीली जमीन है ऊपर की तरफ। तो इससे क्या होगा, आपको एक लास्ट में वीडियो के अंत में आपको अंदाजा आ जाएगा आप अपने टारगेट से कितनी दूर है और उसके लिए आपको क्या करना है ये भी बताएंगे।
तो किसान भाइयों, आपको आपके टारगेट तक पहुंचने के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट वाली चीज अगर लगेगी तो वो है आपका समय। आपका समय किन चीजों में जा रहा है वो सबसे इंपॉर्टेंट है। इसको अच्छे से समझने के लिए मैं आपको एक उदाहरण दूंगा। देखो, भगवान की भक्ति हर कोई करता है, ठीक है। भक्ति का अर्थ क्या होता है? भक्ति का अर्थ होता है कि भाई आप भगवान की भक्ति करोगे तो भगवान उसके बदले में आपका बहुत कुछ भला करेगा और उसी की वजह से सभी लोग भक्ति करते हैं, एक निस्वार्थ से भी कुछ लोग भक्ति करते हैं। तो भक्ति के अंदर क्या होता है ये चीज को समझिए। आप हर बार मंदिर में जाते हो? बिल्कुल भी नहीं, दिन में एक बार जाते हो, ठीक है, दिन में एक बार जाते हो, लेकिन आपके दिमाग में भगवान का नाम बार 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 आता रहता है। तो वो चीज बार बार आती रहती है। क्यों आती है? क्योंकि आपकी भक्ति है भगवान के ऊपर। तो उसी तरीके की भक्ति अगर आपके बिजनेस के साथ हो गई, भाई देखो मारवाड़ी लोग इतने आगे क्यों बढ़ गए? उन्होंने अपने बिजनेस को ही भगवान मान लिया है, इसलिए वो आगे बढ़े। अभी उनके बारे में हम बात नहीं करेंगे। हमारा जो टारगेट है करोड़ रुपए कमाने का, तो आपके दिमाग में वही वाला चीज होना चाहिए। एक एक प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए आपके 24 घंटे में agriculture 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 होना चाहिए। बीच में एक क्रिकेट मैच है, आईपीएल स्टार्ट होने वाला है, मैं यहाँ पे जाऊंगा, मैं वहाँ पे जाऊंगा, ये चीजें आई तो आप अपनी भक्ति से दूर हो रहे हो, और अगर भक्ति से दूर हुए तो आपका जो आशीर्वाद मिलने वाला था वो नहीं मिलने वाला। इन शॉर्ट में एक ही शब्द में आपको यहाँ पे कहूंगा कि आपको एक बड़ी तपश्चर्या करनी है, जो तपश्चर्या कंप्लीट होने के बाद ही आपको वो रिवॉर्ड मिलने वाला है, जो वरदान मिलने वाला है वो 1 करोड़ रुपए हो गए या फिर आपका जो भी टारगेट है वो मिलने वाला है। तो तब बिना तपश्चर्या का कुछ नहीं मिलने वाला, ये बात आप अच्छे से समझ लीजिएगा। कोई लॉटरी वगैरह एक हर एक के नसीब में नहीं होता है, और जिसके भी नसीब में होता है वो टिकता नहीं, क्योंकि वो मेंटेलिटी वो नहीं रहता है, वो भगवान का दिया होता है, एक दिन में ही वो निकल भी जाता है। तो इसीलिए आपका समय सही जगह पे लगना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैंने बहुत सारे किसान ऐसे देखे भाई, एक दूसरे के टांग खींचते रहते, और यहाँ तक मैंने ऐसे बड़े-बड़े किसान भी देखे, एक्चुअल में आप अपने अगल-बगल में भी देखोगे कि यार वो खुद बहुत बड़े होते, लेकिन वो छोटों की तरफ ध्यान देते कि यार ये आगे ना बढ़ जाए, ये आगे ना बढ़ जाए, इसीलिए वो पीछे की तरफ आते। अगर कोई बड़ा किसान उससे बड़े किसान का दिमाग में अगर ले कि भाई ये तो बहुत तेजी से दौड़ रहा है, बड़ा वाला किसान उससे बड़ा वाला, तो इसको क्यों ना फॉलो किया जाए, उसकी तरफ ऑब्जर्वेशन रहेगा, उसके दिमाग में वो बड़ा वाला किसान रहेगा, तो उसकी जगह पे जाने का प्रयास करेगा ये जो है, ठीक है ना। लेकिन ये बड़ा एक किसान, मीडियम वाला किसान क्या करता है, छोटों की तरफ देखता है, यार ये तो बहुत उछल रही है, इसका स्पीड बढ़ गया है, उसका स्पीड बढ़ गया है, इसको दबाते हैं। तो उसको दबाने के लिए ये खुद नीचे आता है और यहीं पे गड़बड़ होता है। बहुत इंपॉर्टेंट वाली चीज है। तो अगर आप अपने ध्येय से भटकना नहीं चाहते हो तो ये वाली चीज को आप अच्छे से फॉलो करना। और अभी मुझे comment में दूसरा वाला चीज टाइप करना कि आपका जो सही समय है, वो कैसे कैसे व्यर्थ वाली चीज़ों में जा रहा है। जैसे कि कोई क्रिकेट मैच में पूरा दिन लगा देता है, कोई शाम में बैठ जाता है भाई गाँव वालों के साथ बैठना पड़ता है, यहाँ वहाँ की न्यूज़ जो सुननी होती है तो उसमें कितना टाइम जाता है। ये टाइम मैनेजमेंट है, ये आप निकालो, आपका व्यर्थ समय कहाँ कहाँ पे जा रहा है नीचे comment करना दूसरे वाले पॉइंट के अंदर। तो किसान भाइयों, आपके टारगेट तक पहुंचने के लिए तीसरा जो रिक्वायरमेंट है वो है आपकी संगत का। जी हाँ, आपके संगत का। तो आपके संगत में बहुत सारे लोग हैं, तो बहुत सारे लोग होंगे, मतलब ये क्या होता है कि इसको समझो, आप दिन भर में कितने लोगों के साथ उठते बैठते हो वो वाला संगत होता है। मित्रों के साथ आपके सौ मित्र हैं तो आप सौ मित्रों में उठते बैठते हो। अगर आप कोई बिजनेस कर रहे हो तो सौ लोग आपके कस्टमर भी हो सकते हैं। तो वो सौ लोग कौन से प्रकार के हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट वाला चीज़ है। अगर वो आपके कस्टमर है तो आप अपने टारगेट्स के बहुत नज़दीक जा रहे हो, लेकिन सिर्फ दोस्त है तो भाई आप यहाँ वहाँ भटकते रहोगे। एक्चुअल में जो भी लोग इस टारगेट तक पहुंच जाते हैं उनके कितने दोस्त होते हैं आप खुद ऑब्जर्वेशन करना भाई। जो एकदम गरीबी से जीरो से स्टार्ट करता है उसके दोस्त कितने होते हैं आप देख लेना। दोस्ती रखना अच्छी बात है, लेकिन उसके लिए बहुत सारा समय खर्च कर देना बेवजह का, वो गलत बात है। आप उसका भी नुकसान कर रहे हो और खुद का भी नुकसान कर रहे हो। तो संगत कैसी होनी चाहिए ये मैंने आपको बता दिया। कोई बढ़िया सोच वाले लोगों के साथ अगर आप उठते बैठते हो तो आपकी सोच भी बढ़िया हो जाती है, लेकिन कोई घटिया लोगों के साथ उठते बैठते हो तो आपकी सोच भी घटिया हो जाएगी। तो इसलिए सोच अगर आपकी अच्छी है तो आप एक ना एक दिन सक्सेस जरूर हो पाओगे। यही वो चीज़ है जिनकी सोच अच्छी होती है, जो बहुत ज़्यादा पावर रखते हैं, वो ज़्यादा तो घुलते मिलते नहीं क्योंकि उनके पास समय ही नहीं होता है। वो रूल नंबर को फॉलो कर लेते हैं कि भाई उन्हें पता है हमारे पास हमारा समय कहाँ पे लगाना है और कहाँ पे नहीं। तो इस चीज़ को अच्छे से समझ जाइए, आपकी संगत क्या है वो चीज़ आपको समझनी है। दूसरा वाला पॉइंट इसी संगत के अंदर आता है आपका समाज, ठीक है। समाज के अंदर क्या होता है, आप देखो आपके समाज में सभी बड़े बड़े लोग होंगे और आप अचानक से किसी कारण की वजह अगर गरीब बन जाते हो तो वो समाज आपको ऊपर उठा लेता है, मतलब अपनी लेवल में लाके रख देता है। लेकिन जब ये चीज़ तो सुनने में अच्छा है और प्रैक्टिकली आपने देखा भी होगा कि समाज का लेवल ऊपर है, कोई जात वगैरह हो गया, उनका फाइनेंशियली या फिर जो भी मेंटली हो गया, वो सब चीज़ें अव्वल है और उनके अंदर कोई पिछड़ जाता है, पीछे पड़ जाता है, तो वो लोग उसको सपोर्ट देके अपनी लेवल पे लाके रखते थे। लेकिन यही वाला चीज़ जिन लोगों का समाज का सोच ही घटिया होता है और उसमें से कोई आगे बढ़ने की भी कोशिश की तो भाई टांग खींच के उसको तुरंत नीचे लाया जाता है। तो समाज भी बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो पहले वाला सिनेरियो आपके पास होगा तो आप बहुत लकी हो यार, आप अच्छी जगह में अच्छे समाज में जन्म लिया हो। लेकिन दूसरा सिनेरियो अगर आपका बन रहा है जहाँ पे आपकी टांग खींची जा रही है, तो ऐसे सिनेरियो के अंदर ऐसे समाज को आप दो पावर से नीचे दबा सकते हो। तो आपके पॉलिटिकल कनेक्शन होने चाहिए अच्छे से, जिससे आपका पावर बरकरार रहे।
जिससे आपको कोई भी ना आए, आपको परेशान करने ना आए, आपकी टांग खींचने ना आए, ठीक है। या फिर दूसरा वाला चीज़, जहाँ पे आपको ज़्यादा दिक्कतें आ रही है, ज़्यादा टांग खींचने वाले लोग हैं, उस एरिया से निकलकर दूसरी जगह पे अपना काम के ऊपर आप फोकस कीजिए। यही वाला सॉल्यूशन यहाँ पे बनता है। किसान भाइयों, अभी हमारे जो करोड़ तक टारगेट बनाया हमने, उस तक पहुंचना है तो हमें सबसे पहली वाली चीज़ लगेगी वो है मैनेजमेंट की, क्योंकि हमारा समय, हमारा एनर्जी सब लगता है, अच्छी जगह भी लगता है, वो बुरी जगह भी लगता है, तो वो किस तरीके से लग सकता है, वो सिर्फ और सिर्फ लग सकता है आपके मैनेजमेंट के सहारे। अच्छी जगह पे उसको डाइवर्ट करने का काम आप कर सकते हो। अगर आपके पास मैनेजमेंट नहीं है, सिर्फ खेल रहे हो खेल रहे हो, कुछ काम कर रहे हो कर रहे हो, तो नहीं बनने वाला बात। आपका मैनेजमेंट आपके टारगेट तक लेके जाने का काम करता है। कई जगह पे आप भटक जाते हो तो मैनेजमेंट आपको ट्रैक पे लाने का भी काम करता है। तो इसीलिए मैनेजमेंट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, चाहे वो टाइम मैनेजमेंट हो, आपका मनी मैनेजमेंट हो, या फिर मैन पावर का मैनेजमेंट हो, या फिर फसल का मैनेजमेंट हो, ये भी मैनेजमेंट होता है। देखो, उदाहरण के लिए एक उदाहरण बता देता हूँ। पिछले साल तरबूज फेंकने की नौबत आई थी, क्योंकि पिछले साल के बारिश के दिनों में आपने देखा होगा, मतलब दो हज़ार बाईस के 2022 में बहुत बारिश हुई। 2023 के गर्मियों के दिनों में तरबूज को भाव नहीं थे, क्योंकि भाई गर्मी ही नहीं थी तो कहाँ से भाव रहेगा। लेकिन 2023 के अंदर बारिश कम हुआ है और 24 के अंदर इतना ज़्यादा उष्णता हीट बढ़ गया है कि इन सभी चीज़ों को रेट मिल गया है। ये जिस जिसने भाप लिया उसने क्रॉप मैनेजमेंट कर लिया, और क्रॉप मैनेजमेंट के सहारे आप अपने टारगेट तक अच्छी तरीके से पहुंच सकते हो। तो इसीलिए मैनेजमेंट नामक चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर मैनेजमेंट नहीं है तो भाई कुछ भी नहीं है, ये समझ लेना। आपके ज़िंदगी में छोटी-छोटी चीज़ों से लेकर बड़े-बड़े टारगेट तक भी आपको मैनेजमेंट रखना ही चाहिए। मैनेजमेंट से आप अच्छी चीज़ें कर सकते हो, अच्छी चीज़ों के साथ-साथ अपना टारगेट भी अचीव कर सकते हो। तो आपका मैनेजमेंट था या नहीं था वो भी comment कर। तो किसान भाइयों, अभी आपके टारगेट तक पहुंचने के लिए आपने मैंने जितने भी क्राइटेरिया बताया आपको, ये सब फुलफिल हो रहा होगा। तो अभी लास्ट वाला पांचवा नंबर का जो भी क्राइटेरिया है वो अगर आपके अंदर होगा तो आप सौ टका यहाँ पे सक्सेस होने वाले हो। अगर नहीं भी होगा, खास बात अभी बाकी है आपके लिए, ठीक। तो पांचवा वाला क्राइटेरिया क्या है? तो भाई सफल खेती करने के लिए मैंने देखा है कि आपके पास तीनों चीजें अव्वल होनी चाहिए। तीनों चीजें मतलब क्या? तो भाई आपके पास मैन पावर अव्वल होना चाहिए। मैन पावर मतलब क्या? मजदूर। मजदूर अगर अवेलेबल नहीं होगी आपकी खेती नहीं हो पाएगी, चाहे आपके पास कितना भी खेती हो, चाहे आपके पास कितना भी दिमाग हो, ठीक है ना। तो दूसरा वाला पावर है मैन पावर हो गया, ब्रेन पावर हो गया। ब्रेन पावर क्या होता है? आपके पास कितने भी सारे मजदूर हो, आपके पास कितना भी पैसा हो, लेकिन किस डायरेक्शन में जाना है ये आपको पता नहीं, आपका मैनेजमेंट कैसे करना है ये आपको पता नहीं, तो आप टारगेट तक नहीं पहुंच सकते, ये रियलिटी, ठीक है। और तीसरा वाला पावर है मनी पावर, जिससे ये दोनों पावर आप खरीद सकते हो। आपके पास ब्रेन पावर नहीं, आप कोई कंसल्टेंट को हायर करके अपना काम निकलवा सकते हो, ठीक है। कोई ज़्यादा मजदूरी देकर मैन पावर बुलवा सकते हो। तो बिना इसके तो कुछ नहीं होने वाला है। मतलब आपके पास दिमाग है लेकिन ब्रेन पावर नहीं तो कुछ नहीं होने वाला। आपके पास ब्रेन पावर है लेकिन मनी पावर नहीं है, कुछ नहीं होने वाला। तो इसीलिए ये तीन पावर को हमेशा याद रखना, जो कि है मैन पावर, दूसरा है आपका ब्रेन पावर और तीसरा है आपका मनी पावर। तो ये तीनों की तीनों पावर आपके अंदर होनी चाहिए, तब जाके आपका ये टारगेट कवर होगा। अगर नहीं है तो सोचो कैसे कवर कर सकते हैं। पैसा कमाने के लिए पैसा ही लगता है, कोई आपको लगाना पड़ेगा ना कुछ ना कुछ इन्वेस्टमेंट तो करना ही पड़ेगा, बीजों के अंदर, कल्टीवेशन के अंदर, मजदूर के अंदर, दवाइयों के अंदर, तो उसके लिए पैसा ही लगता है। तो मनी पावर भी इम्पोर्टेंट है। तो किसान भाइयों, आज की खास बात बताने से पहले मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ। जितना भी आपने ये वीडियो अच्छे से ध्यान से गौर से सुना है, उसमें से कौन-कौन सी चीजें आपके ऊपर लागू नहीं हो रही है वो comment कीजिए मेरे को, ठीक है, जिससे मैं आपके लिए एक अगला वाला जब वीडियो लाऊंगा तब मैं सोच पाऊंगा कि आपके लिए क्या किया जा सकता है। कि भाई देखो, नथिंग is impossible. Zero से भी हीरो बनने वाले लोग आपने देखे और हीरो से जीरो बनने वाले भी देखे। तो इम्पॉसिबल कुछ भी चीज़ें नहीं होती है, आप हर चीज़ इस दुनिया में पॉसिबल करके दिखा सकते हो, लेकिन उसका एक तरीका होता है। सिर्फ यहाँ पे मोटिवेट हो गए, काम चालू कर दिया, खत्म। तो मैंने एक ऐसा ही आदमी देखा था, एक छोटा सा उदाहरण, जिसको बहुत आ, मन कर रहा था कि भाई मैं कुछ ना कुछ करूँ, एक यूट्यूब चैनल वगैरह बनाऊँ। तो मैंने उसको बोला भाई सिर्फ सात दिन के लिए सुबह के चार बजे उठकर एक दो घंटा एकदम शांति से बैठना है, कुछ नहीं करना है, सिर्फ दो घंटा शांति से बैठना है। पहले दिन उसका मोटिवेशन पावर हाई था, वो कर दिए। दूसरे दिन था, वो कर दिए। तीसरे दिन कर दिया। चौथे दिन थोड़ा आधा घंटा लेट हुआ। पांचवें, छठवें दिन, सातवें दिन मोटिवेशन खत्म, सब खत्म, थकावट आ गई उसके शरीर के अंदर, वो कवर नहीं कर पाया। तो यही वाला चीज़ है, मोटिवेशन जो होता है ना कुछ समय के लिए होता है, लेकिन मोटिवेशन के सहारे लिया गया निर्णय वो लंबे समय का इम्पैक्ट डालता है। इसीलिए जो भी चीज़ आप सोचते हो, समझते हो, अभी ये भी वीडियो देखा होगा, थोड़ी मोटिवेट हो गए होंगे, तो सात दिनों तक शांत बैठो यार, इसके ऊपर कार्य करो, या इसने ये बताया, ये बताया, ये बताया, ये बताया, ठीक है, तो इसमें से ये चीज़ नहीं है, मेरे को ये कवर कैसे करना है। सात दिन विचार करो और फिर उसको फॉलो करो, आप सौ टका सक्सेस हो जाओगे। यही असल में बढ़िया वाला तरीका है। सब मार्केट है बॉस, यहाँ पे करोड़ों कमाए, लाखों कमाए, ये गाजर गाजर घूम रहे हैं। तो गाजर को छोड़कर रियलिटी के ऊपर फोकस करो, जो रियलिटी के ऊपर फोकस करेगा वही आगे जाएगा। तो ये वाला जो चीज़ है, हमने एक छोटा सा प्रयास किया। आप अगर चाहते हो कि भाई मैं इन सभी क्राइटेरिया में नहीं बैठ रहा हूँ, तो आप अपना किस क्राइटेरिया के अंदर आप कमज़ोर पड़ रहे हो वो comment कीजिए, हम उसके ऊपर भी वीडियो ला के रख देंगे। लेकिन उसके लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करना पड़ेगा, इतना तो आपको करके दिखाना पड़ेगा, तब जाके हम समझेंगे कि भाई ये प्रयास भी हमारा सफल है, तो आपके लिए हम कुछ भी करेंगे। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।